पन्नÂक वालिखाना चेत रंदल ग्त धर्दुआ गाओं में मवेशी चराने को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गया विवाद इत्ना बड़ गया कि गाओं में दो पक्षों में फायरिंग शूरू हो गई इसमें एक व्यक्ति की मौके पर ही मौथ हो गई वही आट लोग घायल बताया जा रहे हैं इनमें एक की हालत गंभीर है वही पुलिस से सभी घायलों को इलाज के लिए जिलाज पतार में भड़ती करवाया गया है जहां सभी का इलाज चल रहा है पुलिस से मिली जानकारी के अनुशार पन्ना कोत्वाली धाना छेतर अंतर गज सिविल लाइन चोकी छेतर के हरदुआ गाओं में शुक्रवार की सुभर नौ बजे दो पक्षों में खेत में मवेशी चराने की वज़र से विवाद हुआ गाली कलोज से शुरू हुआ विवाद इतना बढ़ गया कि दोनों पक्षों की तरफ से फाइरिंग होने लगी इस विवाद पटी गाओ निवासी पूरन यादव की मौके पर ही मौत हो गई और अन्ने आठ लोग घायलो गायलों में मृत्म पूरन यादव का बेटा प्रताव सिंग यादव, अनु यादव, रंजीत यादव शामिल है गायलों में दो बच्चे भी है, कुल आठ लोग घायल बताय जा रहे है पन्ना जिलास पताल में भारी संक्या में पुलिस बल मौजूद है मामले को शाद कराने की कोशिश की जा रही है, पन्ना कोतवाली थाना प्रभारी और उन सोनी ने बताया कि हर दुआ गाओं में गोली चलने से एक व्यक्ति की मौत हो गई है आदा दरजन लोग घायल है जिनने इलाज के लिए जिलास पताल में भर्दी करवाया गया है पूरे मामले की फिलहाल जाच की जा रही है, जल्दी फायरिंग करने वाले यूगप को गरफतार कर लिया जाएगा